दोस्तों, अप्रैल का मंथ चल रहा है और ऑलरेडी जो गर्मी है वो काफी हो चुकी है एंड प्रेडिक्टेड है कि मई आते आते हीट वेव्स और बढ़ेगी। सो ऐसे में क्यूरियोसिटी ये है कि इस बार मानसून कैसा रहने वाला है, क्योंकि हेल्दी मानसून सिर्फ गर्मी से ही नहीं राहत देगा बल्कि इंडियन इकोनॉमी के लिए भी काफी अच्छा रहेगा। Global weather agencies including the Asia Pacific Economic Cooperation Climate Centre ने फोरकास्ट किया है कि इस साल La Nina ईयर होगा, जो एक अच्छे मानसून के लिए फेवरेबल होता है एंड एक अच्छा मानसून एग्रीकल्चर के लिए भी फेवरेबल होता है। देखिए, वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने बताया था कि लास्ट दिसंबर में एल नीनो अपने पीक पे था और अब एक्सपेक्टेड है कि मई 2024 तक एल नीनो का इफेक्ट कम होने लगेगा एंड फिर La Nina फिनोमेना स्टार्ट होगा, जिससे अच्छी बारिश एक्सपेक्टेड है। देखिए, एल नीनो ईयर में सी सरफेस टेम्परेचर सेंट्रल और ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में वो बढ़ जाते हैं, जिससे जो ट्रेड विंड्स होती हैं वो वीक हो जाती हैं एंड फिर उसका नेगेटिव इंपैक्ट Indian Monsoon पे पड़ता है। वहीं La Nina में सी सरफेस टेम्परेचर सेंट्रल और ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में कूल हो जाते हैं, जिससे जो ट्रेड विंड्स होती हैं वो स्ट्रांग हो जाती हैं, which is good for Indian monsoon. दोस्तों, कौन बताएगा कि एल नीनो ईयर में किन रीजन्स में ड्रॉट लाइक और फ्लडिंग लाइक कंडीशंस हो जाती हैं।